नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। भोजपुरी के सुपरस्टार pawan singh की मुश्किलें लगातार बढ़ते जा रही है। जब से उन्होंने काराकाट लोकसभा सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया है, तब से BJP उनके पीछे पड़ गई है। BJP के तमाम नेता बयान दे रहे हैं, pawan singh को ये हिदायत दे रहे हैं कि वो अपना नामांकन वापस ले ले, वो चुनाव में बैठ जाए, नहीं तो पार्टी उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी। अभी हाल ही में बिहार सरकार के मंत्री और BJP नेता प्रेम कुमार ने pawan singh को ये चेतावनी दी थी कि वो अपना नामांकन वापस ले ले, नहीं तो BJP उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेगी, क्योंकि BJP का अभी भी pawan singh हिस्सा है, उन्होंने पार्टी नहीं छोड़ा और इसके बावजूद वो निर्दलीय चुनावी मैदान में। ऐसे में प्रेम कुमार का ये कहना था कि पहले भी बहुत से लोगों ने ऐसा किया था कि वो बिना पार्टी छोड़े निर्दलीय चुनाव लड़ रहे थे, जिसके बाद पार्टी ने उनके खिलाफ कार्रवाई की और pawan singh के साथ भी सेम यही होगा। हालांकि pawan singh भी लगातार डटकर जवाब दे रहे हैं। उनका ये साफ है कि चाहे कुछ भी हो जाए, अब तो वो आगे बढ़ गए हैं और आगे ही रहेंगे, अब वो पीछे नहीं जाने वाले हैं। और इसी बीच में pawan singh, बीते दिन pawan singh की मां ने भी अपना नामांकन किया, वो भी काराकाट लोकसभा सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुकी हैं। जिसके बाद pawan singh से ये पूछा गया कि आखिर आपकी रणनीति क्या है, आपके दिमाग में चल क्या रहा है, क्योंकि एक तरफ आपने आज से ठीक पाँच दिन पहले अपना नामांकन किया था और उस नामांकन में आपकी पत्नी और आपकी माँ ने आंचल फैलाकर जनता से वोट मांगा था, आशीर्वाद मांगा था, लेकिन ठीक पांच दिन बाद आपकी मां प्रतिमा देवी ने भी काराकाट लोकसभा सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया, उन्होंने भी अपना नामांकन किया। तो pawan singh ने कहा कि ये जो भी चल रहा है मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि ये भी एक इसका हिस्सा है, ये राजनीति का एक हिस्सा है और अगर सब कुछ ठीक रहा तो उनकी मां यानी कि प्रतिमा देवी अपना नामांकन वापस ले लेंगी। इससे पहले भी आपको बता दें कि आरा लोकसभा सीट से एनडीए प्रत्याशी आर के सिंह ने भी pawan singh को चेतावनी दी थी कि वो BJP के विरोधी हैं, यदि upendrakushwaha के खिलाफ वो चुनावी मैदान में है तो ऐसे में वो BJP के खिलाफ है, वो BJP का विरोध कर रहे हैं और यदि वो चुनावी मैदान में नहीं बैठते हैं तो पार्टी उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी। जिसके बाद pawan singh ने कहा था कि वो किसी पाकिस्तान में पैदा हुए नहीं है, बल्कि वो भी बिहार की धरती के लाल हैं और उनका पूरा अधिकार है। और प्रेम कुमार के बयान के बाद भी pawan singh ने यही कहा कि वो हिंदुस्तान के नागरिक हैं और इस नाते उनका अधिकार है कि वो स्वतंत्र हैं और अपने अधिकारों को अपने हिसाब से वो ले सकते हैं, उनका जो भी दिल करेगा वो कर सकते हैं। और उन्होंने ये ऐलान किया था कि वो चुनाव लड़ेंगे, चाहे सीट कोई भी हो, पार्टी कोई भी हो। हालांकि पार्टी ने उन्हें टिकट दिया, लेकिन जिस जगह से BJP ने उनको आसनसोल से टिकट दिया था, वहां pawan singh का ये कहना है कि मेरे गाने को मुद्दा बनाया गया, जबकि वो कोई मुद्दा नहीं था। और यही वजह है कि फिर मैंने वहां से अपने आप को पीछे कर लिया, मैंने वहां से चुनाव लड़ने से मना कर दिया। लेकिन मैंने ये साफ किया था लोकसभा चुनाव से पहले कि मैं चुनाव तो लड़ूंगा, चाहे पार्टी कोई भी हो, लेकिन मैं चुनाव जरूर लड़ूंगा। और जब मैंने अपने परिवार, अपने मित्रों से सलाह ली कि मैं कहाँ से चुनाव लड़ूं, तो मुझे ये सलाह दिया गया कि आप काराकाट सीट से चुनाव लड़िए, क्योंकि वहां पर सबसे कम विकास हुआ है।
और मेरा उद्देश्य नेता बनकर पैसा कमाना नहीं है, बल्कि जनता के लिए काम करना है। और जिस तरीके से जनता ने मुझे बेटा मान लिया, मुझे आशीर्वाद दे रहा है, मुझे पूरा यकीन है कि मैं चुनाव जीत रहा हूं और जीत कर मैं काराकाट में विकास करूंगा। जो अब तक नहीं हुआ मैं वहां वो करूंगा, क्योंकि मुझे अपने जनता पे भरोसा है। जनता मुझे लगातार अपना आशीर्वाद और प्यार दे रही है। हालांकि अब देखना दिलचस्प ये होगा कि जिस तरीके से भोजपुरी के सुपरस्टार Pawan Singh काराकाट की जनता पर अपना प्यार जता रहे हैं, उनको भरोसा है कि उनको जनता उनके पक्ष में मतदान करेगी। हालांकि 4 जून को जो परिणाम आएगा उसके बाद ही ये साफ होगा, क्योंकि उपेंद्र कुशवाहा एक तरफ एनडीए के प्रत्याशी के तौर पर काराकाट लोकसभा सीट से, दूसरी ओर से इंडिया महागठबंधन की ओर से सीपीआई प्रत्याशी राजा राम सिंह चुनावी मैदान में, और Pawan Singh ने जब से निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया तब से काराकाट लोकसभा सीट हॉट सीट बन गई है और यहाँ का जो मुकाबला है वो बेहद दिलचस्प बन गया है, बेहद त्रिकोणीय बन गया है। लेकिन अभी भी BJP के नेता ये उम्मीद कर रहे हैं कि Pawan Singh हो सकता है कि अपना नामांकन वापस ले ले, हो सकता है कि वो चुनावी मैदान में पीछे हट जाए ताकि उपेंद्र कुशवाहा के लिए काराकाट लोकसभा सीट से चुनाव लड़ना आसान हो जाए। लेकिन Pawan Singh लगातार ये संकेत दे रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए वो पीछे नहीं हटने वाले हैं। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube चैनल ek news24 को सब्सक्राइब कर लें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।